नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं जो मुकाबला होने वाला है बांग्लादेश प्रीमियम लीग का ढाका डोमिनेटर्स और रंगपुर राइडर्स के बीच में। इसके बारे में डिटेल से इस मुकाबले के बारे में चर्चा करने वाले हैं। लेकिन दोस्तों, यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और बेल आइकन प्रेस कर देना है। साथ में जिस भाई ने भी हमारे ने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया हो ज्वाइन कर लीजिएगा। लिंक आपको टेलीग्राम की वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां जाके आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो। तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले हम यहाँ पर वेन्यू के बारे में। आप वेन्यू के बारे में देखोगे शेरे बंगाल बंगला नेशनल स्टेडियम मीरपुर मुकाबला होने वाला है, जो कि ढाका में है दोस्तों। यहाँ पर आपके लिए सैंपल साइज काफी बड़ा मिलने वाला है। आप यहाँ पर देखोगे टोटल 215 मुकाबले खेले गए हैं। इतने सैंपल साइज आपके लिए शायद किसी ग्राउंड का अभी तक ना मिला हो। पहले बल्लेबाजी करते हुए 99 मुकाबले और सेकंड बल्लेबाजी करते हुए दोस्तों यहाँ पर आप देखोगे आ, तो 115 मुकाबले बन गए हैं। तो संभवतः जो टीम टॉस जीतेगी वो आपको सेकंड बल्लेबाजी करते हुए नजर आ सकती है। उसके बाद यदि बात की जाए दोस्तों यहाँ पर एवरेज के बारे में तो 150 यहाँ पर एवरेज निकल कर आता है। साथ में स्पिनर को काफी ज्यादा यहाँ पर हेल्प मिलती है। जी हाँ दोस्तों, स्पिनर को काफी ज्यादा हेल्प मिलती है, तो याद रखिएगा आप यहाँ पर स्पिनर डोमिनेटिंग पोजीशन में रहेंगे, मतलब स्पिनर दोस्तों डोमिनेट करेंगे। लेकिन पेस बॉलर को तब जो विकेट मिलते हैं ना, पेस बॉलर कहां पर विकेट मिलते हैं, पेस बॉलर को मिलते हैं दोस्तों डेथ ओवर में। जब बल्लेबाज का एक ही उद्देश्य रहता है सिक्स लगाने का, और तो दोस्तों वहां पर पेस बॉलर के विकेट लेने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो आप यहां पर देखोगे हाईएस्ट टोटल 220 और लोएस्ट टोटल चवालीस रन यहां पर मात्र बना है। उसके बाद बात करें वेन्यू पर स्कोरिंग पैटर्न के बारे में, 150 से 150 से नीचे 101 इस बार स्कोर बना है, 150 169 उनचास बार, 170 189 40 बार और 190 एबव दोस्तों आप देखोगे आ, मात्र 25 बार स्कोर देखने को मिला है। मेरे हिसाब से दोस्तों 150 से एक सौ उनहत्तर तक, मतलब 150 55 60 तक स्कोर देखने को यहां पर मिल सकता है। इस बात को आप मानकर चलिएगा। तो चलिए बात करते हैं स्पिनर वर्सेस पेसर। तो यहाँ पर यहां पर देखोगे कि स्पिनर ने इकसठ परसेंट, फोर्टी वन परसेंट विकेट निकाले हैं, जबकि पेस बॉलर ने दोस्तों 39 परसेंट विकेट निकाले हैं। तो यहां पर स्पिनर डोमिनेट करते हुए नजर आ जाएंगे मिडिल ओवर्स में, लेकिन याद रखिएगा डेथ ओवर में आपको अहम भूमिका निभा सकते हैं पेस बॉलर। इस बात को आप थोड़ा सा ध्यान में रखकर चलिएगा। बात करें दोनों ही टीमों की संभावित 11 और दोस्तों प्लेयर बाय प्लेयर एनालिसिस के बारे में। तो सबसे पहले बात करें ढाका डोमिनेटर्स के बारे में, सौम्य सरकार ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे दोस्तों मोहम्मद मिथुन के साथ। इससे पहले मोहम्मद मिथुन ओपन नहीं कर रहे थे, मोहम्मद मिथुन नंबर चार पर बल्लेबाजी कर रहे थे, लेकिन लास्ट मुकाबले में ओपन करते हुए नजर आए थे। सौम्य सरकार का आप देखोगे सैंतीस रन एक विकेट, ग्यारह रन एक विकेट, फिर यहाँ पर गेंदबाजी नहीं की लेकिन सत्तावन रन बनाए। यहाँ पर दोस्तों गेंदबाजी नहीं की, सोलह रन बनाए और यहाँ पर गेंदबाजी की एक विकेट और यहाँ पर गेंदबाजी बल्लेबाजी से दोनों से ही कुछ नहीं कर पाए। इंपोर्टेंट प्लेयर है, नोट कर लीजिएगा। As a captain vice captain आप बिल्कुल डेफिनेटली इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, बहुत इंपोर्टेंट ऑप्शन आपके पास हो जाते हैं। उसके बाद मोहम्मद मिथुन, विकेट कीपिंग सेक्शन में नजर आ जाएंगे। लास्ट मुकाबले में 54 रन का स्कोर किया, लेकिन इससे पहले यदि आप देखोगे तो चौदह जीरो तीन, तीन फेलुअर आए थे, फिर सैंतालीस किया था, छत्तीस किया था दोस्तों, दो स्टार्ट मिले थे, उसके बाद इन्होंने ये पंद्रह रन का स्कोर किया था। प्लेयर बहुत इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल डेफिनेटली आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो और ग्रैंड लीग के कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी को आपको बहुत अच्छे ऑप्शन हो जाते हैं। उसके बाद आप देखोगे अब्दुल्ला अल मेमोन, इनका देखोगे लास्ट मुकाबला एकमात्र मुकाबला खेले, छब्बीस रन बनाए, नंबर तीन पर बल्लेबाजी के लिए आए थे दोस्तों। इनकी ही वजह से इनका बैटिंग ऑर्डर थोड़ा ऊपर नीचे हुआ था। अब देखते हैं इस मुकाबले में खेलेंगे या नहीं खेलेंगे, उसके बारे में अपडेट आपके लिए टेलीग्राम पर मिलेगा, तो प्लीज आप टेलीग्राम ज्वाइन करना हमारा बिल्कुल मत भूलिएगा। लिंक आपको टेलीग्राम की वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। उसके बाद आप देखोगे नासिर हुसैन, इंपोर्टेंट चॉइस है दोस्तों कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के लिए। जी हाँ दोस्तों, इंपोर्टेंट चॉइस है। वैसे तो नंबर छह पर बल्लेबाजी कर रहे थे, लेकिन लास्ट मुकाबले में अपने आप को प्रमोट किया और नंबर चार पर बल्लेबाजी के लिए आए थे। इनका देखोगे आप यहाँ पर बीस रन एक विकेट, उनतीस रन विकेट नहीं मिला। यहाँ पर आप देखोगे फिर पांच रन दो विकेट, सत्रह रन दो विकेट और फिर चौवन रन दो विकेट, छियासठ रन एक विकेट और उनतालीस रन दो विकेट। तो इंपोर्टेंट चॉइस है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी सौम्य सरकार, और इनके साथ आप कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में जा सकते हो। लेकिन आपके लिए और भी इंपोर्टेंट ऑप्शन मिल सकते हैं, इसलिए आप वीडियो को पूरी और ध्यान से देखिएगा। उसके बाद आप देखोगे एलेक्स ब्लैक, फॉरेनर बल्लेबाज हैं दोस्तों, तो स्पिनर खेलने में आ, थोड़ी इन्हें समस्या आती है, तो इन्हें आप अवॉइड कर कर चल सकते हो। सिर्फ ग्रैंड लीग की चॉइस है, स्मॉल लीग में आप इन्हें ट्राई मत करिएगा। उस्मान खानी आमतौर पर टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी कर रहे थे, लेकिन लास्ट मुकाबले में नंबर छह पर बल्लेबाजी के लिए आए। अब देखते हैं इस मुकाबले में कहां पर ये बल्लेबाजी के लिए आने वाले हैं। तो इनका देखोगे आ, दो रन का स्कोर किया, लास्ट मुकाबले में इतने ज्यादा रन बचे नहीं थे। इससे पहले टॉप ऑर्डर में नंबर तीन पर बल्लेबाजी की थी तो तिहत्तर रन बनाए थे। फिर एक मुकाबले में खाता नहीं खुला था, फिर तैंतीस तीस और दोस्तों सत्ताईस और सैंतालीस रन का इन्होंने स्कोर किया। प्लेयर बहुत शानदार है, आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो दोस्तों। उसके बाद बात की जाए अरीफुल हक के बारे में, अरीफुल हक के बारे में बात करें तो एक रन, तीन रन, ग्यारह रन, पांच रन, चौबीस रन और दोस्तों बीस रन, सिर्फ ग्रैंड लीग की चॉइस है। शरीफुल इस्लाम लास्ट मुकाबला एक मात्र खेले थे तो इन्होंने एक विकेट चटकाया था। इनकी जगह दोस्तों तस्कीन अहमद की वापसी हो सकती है, उसके बारे में अपडेट मैं खैर आपके लिए टेलीग्राम पर दूंगा। आमिर हमजा दो विकेट चटकाया दोस्तों लास्ट मुकाबले में और बहुत शानदार गेंदबाजी करते हैं और मिडिल ओवर्स में अपना ए ओवर का कोटा खत्म करके चले जाएंगे। इससे पहले दोस्तों एक विकेट, एक विकेट, फिर जीरो जीरो। प्लेयर अच्छे हैं, आप डेफिनेटली विकेट के अकॉर्डिंग इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। मुख्तार अली को एक विकेट मिला, फिर यहाँ पर खेले नहीं थे दोस्तों, फिर जीरो, फिर एक विकेट, आ, फिर यहाँ पर जीरो और फिर यहाँ पर खेले नहीं थे। आ, सलमान इरशाद, आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, इन्हें अपनी टीम में आ, ट्राई आप कर सकते हो। सलमान का आप देखोगे तो एक विकेट, दो विकेट, एक विकेट, एक विकेट और जीरो विकेट।
दोस्तों यहाँ पर चेंजेस होंगे। अल अल अमीन हुसैन खेलेंगे तो अपडेट करूँगा। उसके बाद आपके पास तस्कीन अहमद भी खेल सकते हैं। तो इनके बारे में अपडेट मैं टेलीग्राम पर आपके लिए दे दूँगा। बस आप टेलीग्राम ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। रंगपुर राइडर्स के बारे में बात करें आ, तो रोनी तलुकदार के साथ दोस्तों मोहम्मद नईम ओपन करते हुए नज़र आ जाएँगे। रोनी तलुकदार दोस्तों एक हिट एंड मिस वाले प्लेयर हैं। जी हाँ दोस्तों हिट एंड मिस वाले प्लेयर हैं। आप इन्हें ट्राई कर सकते हो लेकिन एक थोड़ी रिस्क ही रहने वाली है। उसके बाद नईम मोहम्मद नईम ये थोड़े दोस्तों स्टेबल प्लेयर हैं। आप देखोगे लास्ट मुकाबले में यहाँ खाता नहीं खोल पाए थे। यहाँ पर 18 रन चौंतीस रन इकतीस रन तेरह रन। प्लेयर बहुत इंपॉर्टेंट है आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। उसके बाद मेहंदी हसन इंपॉर्टेंट चॉइस हो जाते हैं आपके लिए कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के। जी हाँ दोस्तों, कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के लिए इंपॉर्टेंट चॉइस है। तो बिल्कुल डेफिनेटली आप इन्हें अपनी टीम में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी दे सकते हो। खासकर दोस्तों रिसेंट इनका जो फॉर्म चल रहा है ना, वो काफी शानदार चल रहा है। इंडिया के खिलाफ बहुत अच्छे खेले थे। शोएब मलिक का आप देखोगे गेंदबाजी इन्होंने नहीं की है, सिर्फ बल्लेबाजी की है। आ, मैं पहले इनका फॉर्म बता दूं, बहत्तर रन प्लस एक विकेट, आठ रन दो विकेट, एक रन एक विकेट, यहाँ पर दो रन विकेट नहीं मिला और अड़तीस रन विकेट नहीं मिला। इंपॉर्टेंट चॉइस है मोहम्मद सॉरी मेहंदी हसन, तो बिल्कुल डेफिनेटली आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। उसके बाद शोएब मलिक ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है दोस्तों, एज हो गई है, अब भाई कब तक खेलोगे, साठ साल तक खेलोगे क्या? सरकारी कर्मचारी रिटायरमेंट होता है तब तक रिटायरमेंट लोगे क्या? आपको तो कहीं भी जहां मुकाबला चला कि हाँ हमें खिला लेंगे वहां आप पहुंच जाते हो खेलने के लिए, ऐसा नहीं होता भाई, छोड़ देना चाहिए। यहाँ पर आप देखोगे नरुल हसन, नरुल हसन कैप्टन जरूर हैं लेकिन ऐसा परफॉर्मेंस ये अभी तक नहीं कर पाए, सिर्फ ग्रैंड लीग की चॉइस है। उसके बाद मोहम्मद नवाज, ये आपको इंपॉर्टेंट चॉइस हो सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, इंपॉर्टेंट चॉइस हो सकते हैं, आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। यहाँ पर आप देखोगे सत्रह रन विकेट नहीं मिला, अठारह रन विकेट नहीं मिला, नौ रन विकेट नहीं मिला, तैंतीस रन विकेट नहीं मिला और पाँच रन विकेट नहीं मिला। अरे भाई तब विकेट मिल ही नहीं रहे तो इन्हें गेंदबाजी क्यों कराई जा रही है? आ, लेकिन अच्छे गेंदबाज हैं दोस्तों, लेफ्ट आर्मर गेंदबाज हैं, आप इन्हें ट्राई जरूर कर सकते हो। हार्ड हिटिंग के लिए अपनी जाने जाते हैं, यदि इन्हें प्रमोट किया जाता है तो गेंदबाजी अच्छी कर सकते हैं। उसके बाद बात करें अजमतुल्ला ओमरजई के बारे में, तो इनका देखोगे इंपोर्टेंट गेंदबाज है, नोट करिएगा। इनका देखोगे चार रन तीन विकेट, बयालीस रन एक विकेट, नौ रन एक विकेट और दोस्तों आठ रन दो विकेट और यहाँ पर विकेट नहीं मिला। इंपोर्टेंट गेंदबाज हैं, डेफिनेटली आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। सामिम हुसैन को आप अवॉइड कर कर चल सकते हो। हसन महमूद, इनका देखोगे आप तो तीन रन सॉरी तीन विकेट, एक विकेट, दो विकेट। हैरिस राउफ सबसे इंपोर्टेंट गेंदबाज हैं और ग्रैंड लीग के आपको कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के बहुत ज़बरदस्त ऑप्शन होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, ग्रैंड लीग में आप इन्हें अपनी टीम में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी जरूर बना देना। इनका देखोगे जीरो विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, दो विकेट, एक विकेट। डेथ ओवर में गेंदबाजी करेंगे और दोस्तों बहुत शानदार गेंदबाज भी हैं। उसके बाद बात करें रकीबुल हसन, आ, तो इन्होंने कुछ इतना खास नहीं किया है। हालांकि देखोगे आप विकेट जरूर निकाले हैं।
एक विकेट, दो विकेट, ज़ीरो विकेट, फिर दो विकेट, फिर एक विकेट। तो इनकी ओर से दोस्तों इंपोर्टेंट गेंदबाज तो मेरे हिसाब से हैरिस राउफ उमर जई हैं, दो इंपोर्टेंट हो गए। आप रकीब को रख सकते हो, आ, आप चाहो तो रखना तो इन्हें रख सकते हो इंपोर्टेंट गेंदबाज में। अब हम हमारा कॉम्बिनेशन तैयार कर लेते हैं। कॉम्बिनेशन रेडी करें उससे पहले दोस्तों मैं कहूंगा यदि आपने माई फैमिली में डाउनलोड नहीं किया डाउनलोड कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, क्योंकि हर एक मैच में फ्री गिव भी मिलने वाला है। उसके अलावा एक से दो मिनट में बैंक विड्रॉ मिल जाएगा और भी बहुत सारे दोस्तों आपके पास फीचर हैं इस एप्लीकेशन में। यदि आपके पास पैसे नहीं है तो फ्री में खेल सकते हो, और पैसे हैं और हाई इन्वेस्टर हो तो आपके लिए लो एंट्री फीस मिल जाएगी। बहुत शानदार एप्लीकेशन है, एक बार जरूर इसे ट्राई कर कर देखिएगा। खैर हम टीम कॉम्बिनेशन के बारे में चर्चा करते हैं। आप यहाँ पर देखोगे तो मोहम्मद मिथुन, नरुल हसन, दो ऑप्शन है दोस्तों, दोनों ही अच्छे ऑप्शन है। आप इन दोनों के साथ जा सकते हो या फिर नरुल हसन को अवॉइड कर सकते हो, क्योंकि इनका बैटिंग ऑर्डर है ना वो थोड़ा सा नीचे है। तो यहाँ पर मैं मोहम्मद मिथुन के साथ जा रहा हूँ, नरुल हसन को मैं अपनी टीम में ट्राई नहीं कर रहा हूँ। बात करें यहाँ पर बल्लेबाजी सेक्शन में तो यहाँ पर देखोगे उस्मान घानी, रोनी तल्लुकदार, उसके अलावा आप देखोगे यहाँ पर तो शुएब मलिक, नईम शेख जो कि ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे। अनीमुल हक दोस्तों आपके लिए तो नीचे बल्लेबाजी करेंगे। आरिफ को आप ट्राई मत करिएगा। एलेक्स ब्लैक हैं, इन्हें टॉप ऑर्डर में भेजा जा सकता है, लेकिन दोस्तों स्पिनर के सामने थोड़ी स्ट्रगल करती हुई नजर आएंगे। तो यहाँ पर अभी मैं फिलहाल की स्थिति में ट्राई करने वाला हूँ, नईम शेख को डेफिनेटली ट्राई करूंगा, उस्मान घानी को ट्राई करूंगा, रोनी तल्लकदार को, और दोस्तों यहाँ पर शुएब मलिक को मैं अभी अवॉइड कर कर चलने वाला हूं। आप चाहो इन्हें ट्राई करना तो आप कर सकते हो, लेकिन मैं तो अवॉइड कर कर चलने वाला हूं। उसके बाद यदि बात की जाए ऑलराउंडर सेक्शन में तो दोस्तों इन्हें तो बिल्कुल डेफिनेटली ट्राई करूंगा। उमर जई हैं, सौम्या सरकार हैं और मेहंदी हसन है। दोस्तों ये मेहंदी हसन मिराज नहीं है, इस बात का याद रखिएगा, लेकिन गेंदबाजी प्लस बल्लेबाजी दोनों ही अच्छी है कर रहे हैं, तो इन्हें इन चार ऑलराउंडर के साथ मैं जाना पसंद करूंगा। आप चाहो तो अपने अकॉर्डिंग कोई भी चेंजेस यहां पर कर सकते हो। मोहम्मद नवाज को भी आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, या दोस्तों मेहमान को भी अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। मैं फिलहाल की स्थिति में इस कॉम्बिनेशन के साथ जा रहा हूं। बात करें बॉलिंग सेक्शन में तो बॉलिंग सेक्शन में महमूद को ट्राई करूंगा, हैरिस राउफ को ट्राई करूंगा। यदि दोस्तों आ, हसन खेलते हैं तो इन्हें अपनी टीम में मैं बिल्कुल लूंगा। तस्कीन अहमद के बारे में, इनके बारे में अपडेट मैं टेलीग्राम पर करूंगा, क्योंकि इन दोनों के चांसेस हैं संभवतः खेलते हुए नजर आ जाएं, तो इनके बारे में अपडेट मैं टेलीग्राम पर करूंगा। और जो फाइनल टीम आएगी ना according to picks with captain vice captain, वो भी आपके लिए टेलीग्राम पर ही मैं देने वाला हूं। तो फिलहाल की स्थिति में दोस्तों मैं आमिर हमजा के साथ ही जा रहा हूं, क्योंकि अभी इनका खेलने का कंफर्म नहीं है। आप चाहो तो इरशाद को अपनी टीम में ट्राई जरूर कर सकते हो। बात करें कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के बारे में तो आपके पास यहाँ पर ऑप्शंस अवेलेबल है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के।
सबसे पहले दोस्तों हसन है, आपके पास बढ़िया ऑप्शन हो जाता है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का। उसके बाद सौम्य सरकार है, मेहंदी हसन है और ओमर जई है। दोस्तों ये सेफ ऑप्शन है चारों के चारों, आप इनके साथ जा सकते हो। इसमें से हैरिस राउफ एक रिस्की ऑप्शन मैं आपके लिए बता देता हूं, लेकिन जो कंफर्म कैप्टन वाइस कैप्टन आएगा ना वो टेलीग्राम पर आएगा, तो प्लीज आप टेलीग्राम ज्वाइन करना हमारा बिल्कुल मत भूलिएगा। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।